हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे Delhi High Court ने जो Serving और Retd JCOS जवान हैं उनके लिए जो है बड़ा अपडेट आ रहा है। और जैसा कि आप जानते हैं कि JCOS जवान का जो इक्वल एमएसपी का काफ़ी टाइम से हाई कोर्ट में केस चल रहा है और इस पे दोस्तों जो है काफ़ी अच्छा हाई कोर्ट की तरफ से अपडेट आ रहा है। और हाई कोर्ट की तरफ से जो JCOS जवानों के जो इक्वल एमएसपी को लेकर जो है अभी पूरा का पूरा इसके ऊपर अभी 22/3/2023 को जो केस, जो केस की सुनवाई हुई थी उसमें जो क्या-क्या बातें हुई हैं और किस तरीके से ये JCOs और जवानों के लिए पॉजिटिव खबर है, इसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों, अगर चैनल पे आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, ये है Delhi High Court का जो पेज है, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑर्डर्स ऑफ जजमेंट, और इसमें पिटिशनर आप देख सकते हैं voice of ex serviceman society and O Rs versus union of India. और ये जो है लिसनिंग जो हुई थी, जो लिस्टिंग हुई थी, ये 22/3/2023 को। और इस केस में जो है जो बहस हुई थी उसमें जज की तरफ से जो है जज साहब ने पूछा था कि जो एमएसपी है वो सभी को इक्वल मिलनी चाहिए या बढ़ाई जानी चाहिए। साथ ही साथ दोस्तों इसमें जो एमएसपी के बारे में पूरी चर्चा हुई थी कि एमएसपी किस बेस पे मिलती है, ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दी जाती है उसके बेस पे मिलती है, तो उसके ऊपर पूरा का पूरा बहस हुआ था। और अभी इसके ऊपर जो है और डिटेल में बात होगी, लेकिन 22/3/2023 को जो है काफ़ी ज़्यादा इसमें, अ, डिटेल में बात हुई है। और जिसके बेस पे, अ, जो आर्ग्यूमेंट है उसमें कहा गया है कि, अ, जो एमएसपी है वो इक्वल होनी चाहिए, बढ़ाने की बात नहीं की जा रही है। और ये जो है नेक्स्ट हियरिंग में जो है इसके ऊपर अब डिटेल में फैसला लिया जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट, अ, जिसमें कि अब जो एमएसपी को लेकर अब पॉजिटिव, अ, जजमेंट की उम्मीद है। दोस्तों आप, अ, इसको ऑर्डर ऑफ जजमेंट ऑलरेडी ऊपर अपलोड कर दिया गया है, इसको आप ज़रूर चेक करें। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.